drishti PCS के daily pcs gk प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था इंडिया एनर्जी वीक 2023 का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा। आपके ऑप्शन थे option A New Delhi, option B Bengaluru, option C Jaipur या फिर ऑप्शन डी मुंबई। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी बेंगलुरु। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में बेंगलुरु में इंडिया एनर्जी वीक 2023 का पूर्वावलोकन कार्यक्रम आयोजित किया गया। इंडिया एनर्जी वीक 2023 का आयोजन बेंगलुरु में 6 से 8 फरवरी 2023 तक किया जाएगा, इसलिए विकल्प बी सही है। इस कार्यक्रम का आयोजन ग्रोथ कोलैबोरेशन ट्रांजिशन टैगलाइन के तहत किया जा रहा है। इसमें 30 से अधिक ऊर्जा मंत्रियों, 50 सीईओ और 10,000 से अधिक प्रतिनिधियों के शामिल होने की उम्मीद है। ये कार्यक्रम भारत को वैश्विक आर्थिक विकास के इंजन और वैश्विक खपत के चालक दोनों के रूप में प्रदर्शित करने का एक अनूठा अवसर प्रदान करेगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, Deepfake Technology किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है सूचनाओं का दुरुपयोग, सूचनाओं की सटीकता, रोबोटिक्स या फिर भाषा का संचरण। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, सूचनाओं का दुरुपयोग। हाल ही में चीन ने डीप सिंथेटिक्स टेक्नोलॉजी को प्रतिबंधित करने के नए नियम जारी किए हैं। ये नए नियम 10 जनवरी से प्रभावी होंगे। चलिए जानते हैं डीपफेक तकनीक के बारे में। इस तकनीक में मशीन लर्निंग और Artificial Intelligence जैसी शक्तिशाली तकनीकों का लाभ उठाकर नज़र और कान को धोखा देने के लिए दृश्य और ऑडियो सामग्री उत्पन्न की जाती है। इस तकनीक में किसी भी छवि और वीडियो में एक व्यक्ति के स्थान पर दूसरे व्यक्ति को इस तरह लगाया जा सकता है कि एक्चुअल व्यक्ति और फेक इमेज या वीडियो में अंतर करना कठिन होता है। इसमें चेहरे के सभी हाव भाव तक फर्जी चेहरे पर दिख सकते हैं, यहाँ तक कि आवाज़ भी। डीपफेक तकनीक सूचनाओं या तथ्यों के गलत दुरुपयोग से संबंधित है। ये टेक्नोलॉजी की नींव पर बेहद नुकसान पहुंचा सकती है। अतः इस प्रश्न का सही विकल्प ए है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। स्वदेश दर्शन योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? आपके ऑप्शन है 2014-15, 2013-14, 2015-16 या फिर 2016-17। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, वर्ष 2014-15। चलिए एक्सप्लेनेशन आगे की बात को समझते हैं। स्वदेश दर्शन 2.0 के तहत Gaya और नालंदा का विकास के लिए चयन किया गया है। स्वदेश दर्शन योजना को स्वदेश दर्शन 2.0 यानी एसडी 2.0 के रूप में नया स्वरूप दिया गया है। इसका उद्देश्य पर्यटक और गंतव्य स्थल केंद्रित दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए स्थायी और जिम्मेदार पर्यटन स्थलों को विकसित करना है। स्वदेश दर्शन योजना पर्यटन और संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2014-15 में शुरू की गई। अतः इस प्रश्न का सही जवाब विकल्प ए है। यह केंद्र क्षेत्र की योजना है। इस योजना का उद्देश्य भारत में पर्यटन की क्षमता को बढ़ावा देना, विकसित करना और उसका दोहन करना है। स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय सर्किट के अवसंरचना के विकास के लिए राज्य सरकारों, संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासन को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस किस क्षेत्र से संबंधित है? आपके ऑप्शन है अवसंरचना, कृषि, टेक्सटाइल या फिर लघु एवं सूक्ष्म उद्योग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, अवसंरचना। चलिए एक्सप्लेनेशन आगे की बात को समझते हैं। हाल ही में केंद्रीय सड़क मंत्री श्री नितिन गडकरी ने भारत के पहले श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस को लॉन्च किया। नए श्योरिटी बॉन्ड बीमा से कंपनियों के पास मौजूद पूंजी, लिक्विडिटी और क्षमता में सुधार होगा और इससे पूरे सेक्टर को लाभ मिलेगा। यह अवसंरचना के क्षेत्र में महत्वपूर्ण साबित होगा। इससे न केवल निर्माण परियोजनाएं समय से पूरी होंगी बल्कि देश के विकास की रफ्तार भी बढ़ेगी। बता दें कि श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस ठेका देने वाली संस्था के लिए उनका जोखिम कम करने का साधन है। इसके माध्यम से यदि कोई ठेकेदार कंपनी के समझौते के अनुसार काम नहीं करती है तो ठेका देने वाली कंपनी पर इसका कम से कम असर होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस कोशिकांग को एटम बम कहा जाता है? आपके ऑप्शन है सूक्ष्म नलिका, न्यूक्लियस, गोल्जिकाय या फिर Lisosom. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, Lisosom. चलिए एक्सप्लेनेशन आगे की बात को समझते हैं। कोशिका के अंगों में गोल्जिकाय, राइबोसोम, Lisosom, तारकाकाय आदि आते हैं। Lisosom जंतु कोशिका में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इनका निर्माण गोल्जिकाय में होता है। ये अंतःकोशिकीय पाचन के मुख्य साधन होते हैं। कभी-कभी Lisosom अपनी ही कोशिका का पाचन कर कोशिका को नष्ट कर देते हैं। अतः इन्हें कोशिका का एटम बम या आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। तथा इस प्रश्न का सही विकल्प है विकल्प डी, Lisosom. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर हड़प्पा कालीन बंदरगाह था? आपके ऑप्शन हैं चन्हूदड़ो, लोथल, राखीगढ़ी या फिर बनावली। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, लोथल। हड़प्पा काल में पश्चिम एशिया से व्यापार होता था। इस काल में लोथल एक प्रमुख बंदरगाह था जो इस व्यापार का प्रमुख केंद्र था। अतः प्रश्न का सही जवाब विकल्प बी है। यह वर्तमान गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर अवस्थित था। इस स्थल की खोज सर्वप्रथम डॉक्टर एस आर राव ने 1955 में की थी। यहाँ से नाव के चित्र या मॉडल भी प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, जैव विविधता पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन यानी कॉप फिफ्टीन का आयोजन कहाँ किया गया? आपके ऑप्शन है Canada, अमेरिका, जर्मनी या फिर इटली। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, Canada. हाल ही में Canada के मॉन्ट्रियल शहर में जैव विविधता से संबंधित कॉप फिफ्टीन सम्मेलन का समापन हुआ। अतः इस प्रश्न का सही जवाब विकल्प ए है। इस सम्मेलन में आईची जैव विविधता लक्ष्यों को बदलने हेतु निर्धारित ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क यानी जीबीएफ को अपनाया गया है। ये जैव विविधता के लिए रणनीतिक योजना 2011-2020 पर आधारित है। इसमें 23 टारगेट और 4 लक्ष्य शामिल हैं।
जीबीएफ के 23 टारगेट आईची जैव विविधता लक्ष्यों को रिप्लेस करेंगे। जैविक विविधता अभिसमय यानी convention on biological diversity CBD जैव विविधता के संरक्षण हेतु कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है, जो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से लागू है। लगभग सभी देशों ने इसकी पुष्टि की है। हालांकि अमेरिका ने संधि पर हस्ताक्षर तो किए हैं, लेकिन पुष्टि नहीं की है। सीबीडी का सचिवालय मॉन्ट्रियल यानी Canada में स्थित है, जो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के तहत संचालित होता है। जैविक विविधता अभिसमय के तहत आने वाले देश लगातार बैठक करते हैं और इन बैठकों को कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कॉप कहा जाता है। अगला प्रश्न है, INS Mormughaon क्या है? आपके ऑप्शन है मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत, स्वदेशी पनडुब्बी, मालवाहक नौसैनिक जहाज या फिर स्टील्थ फ्रिगेट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, मिसाइल विध्वंसक युद्धपोत। चलिए एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक INS Mormughaon को बीते 18 दिसंबर को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। अतः इस प्रश्न का सही जवाब विकल्प ए है। ये युद्धपोत सेंसर, आधुनिक रडार प्रणाली और सतह से सतह और सतह से हवा में मार करने में सक्षम मिसाइल जैसी हथियार प्रणालियों से पूरी तरह लैस है। इसकी लंबाई एक मीटर और चौड़ाई 17 मीटर है। इसका नाम पश्चिमी तट पर स्थित ऐतिहासिक गोवा के बंदरगाह शहर पर रखा गया है। यह पोत पहली बार 19 दिसंबर 2021 को समुद्र में उतरा था। गौरतलब है कि यह दिवस पुर्तगाली शासन से गोवा की मुक्ति के 60 वर्ष का प्रतीक है। आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत इस स्वदेशी युद्धपोत का निर्माण Mazagon dock ship builders limited द्वारा किया गया है। यह युद्धपोत परमाणु और जैविक सहित रासायनिक युद्ध लड़ने में सक्षम है। अगला प्रश्न है, गोवा को किस वर्ष पुर्तगाली शासन से आज़ादी मिली थी? आपके ऑप्शन है 1961, 1962, 1964 या फिर 1967। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 1961। हाल ही में गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर को मनाया गया। इसी दिन भारतीय सशस्त्र बलों ने वर्ष 1961 में 450 वर्षों के पुर्तगाली शासन से गोवा को मुक्त कराया था। वर्ष 1510 में पुर्तगालियों ने भारत के कई हिस्से को उपनिवेश बनाया, लेकिन 19वीं शताब्दी के अंत तक भारत में पुर्तगाली उपनिवेश गोवा, दमन दीव, दादरा नगर हवेली और अंजय दीवा द्वीप गोवा का एक हिस्सा है, तक ही सीमित रहे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब भारत को आज़ादी मिली तब भारत ने पुर्तगालियों से अपने क्षेत्रों को सौंपने का अनुरोध किया, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया था। वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों के साथ राजनयिक प्रयासों की विफलता के बाद भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन विजय चलाकर 19 दिसंबर को दमन और दीव तथा गोवा को भारतीय मुख्य भूमि के साथ मिला लिया गया। 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को इस क्षेत्र का विभाजन हुआ और गोवा का गठन हुआ तथा दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। 30 मई को गोवा के स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? आपके ऑप्शन है खान बहादुर खां, बेगम हजरत महल, बख्त खां या फिर लियाकत अली पैच। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, बेगम हजरत महल। अंग्रेजों की नीतियों के विरुद्ध जनाक्रोश अठारह के विद्रोह के रूप में सामने आया। विद्रोह का आरंभ 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में कंपनी के भारतीय सिपाहियों द्वारा शुरू हुआ, जो धीरे धीरे कानपुर, बरेली, झांसी, दिल्ली, अवध, लखनऊ आदि स्थानों तक फैल गया था। लखनऊ में बेगम हजरत महल द्वारा अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का नेतृत्व किया गया था। अतः इस प्रश्न का सही विकल्प बी है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन किस वर्ष शुरू की गई थी? आपके ऑप्शन है वर्ष 2014, वर्ष 2013, वर्ष 2015। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी 2015। हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने त्रिपुरा के अगरतला में गृह प्रवेश कार्यक्रम का शुभारंभ किया। गृह प्रवेश कार्यक्रम प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और ग्रामीण दोनों से संबंधित है। प्रधानमंत्री आवास योजना का मुख्य उद्देश्य 2022 तक पात्र व्यक्तियों को आवास उपलब्ध कराना है। यह योजना दो भागों में विभाजित है, पीएम आवास योजना अर्बन और पीएम आवास योजना रूरल। 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी का शुभारंभ किया गया था। अतः इस प्रश्न का सही विकल्प सी है। इसका कार्यान्वयन आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय द्वारा किया जाता है। ये शहरी गरीबों, झुग्गीवासी सहित को संबोधित करते हुए पात्र शहरी गरीबों के लिए पक्के घर सुनिश्चित करता है। PMAYU के अंतर्गत सभी घरों में शौचालय, पानी की आपूर्ति, बिजली और रसोई घर जैसी बुनियादी सुविधाएं प्रदान की जाती है। यह योजना महिला सदस्य के नाम पर या संयुक्त नाम से घरों का स्वामित्व प्रदान कर महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देती है। चलिए अब एपिसोड का अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड यानी एसजीबी जारी करता है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय, ऑप्शन बी भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड, ऑप्शन सी भारतीय रिजर्व बैंक या फिर ऑप्शन डी कॉर्पोरेट कार्य मंत्रालय। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए एपिसोड में नए नए सवाल और उनके नए नए जवाबों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।